नमस्कार दोस्तों निफ्टी वीक्ली एनरेसेस की एक और वीडियो में आपका स्वागत करता हूँ दोस्तों निफ्टी की फाइनल क्लोजिंग हमें मिली है 17956 पे और 900 के ऊपर जरूर हम काम्याब हो गए क्लोज करने में लेकिन यहां पर देखा जाए तो हम 18000 के नीचे ही यहां पर क्लोज कर रहा है और कंटीनी देखेंगे तो पिछले चार वीक से हम लगबग लगबग एक ही लोग फॉलो कर रहा है ज्यान से देखिए आ क्योंकि निफ्टी अब यहां पर रेडी हो रहा है एक मूमेंट के लिए वो मूमेंट ऊपर की साइड की होगी कि नीचे की साइड में मिलेगे तो वीडियो को ध्यान पूर्वक देखिए कंटीनीव हम चार वीक से एक ही लोको टेस्ट कर रहा है यह जो रेड केंडल बनी है यह लगबग है 460 पॉइंट की रेड केंडल है यह वाली जो ग्रीन केंडल बनी है यह 300 की केंडल है यह वाली रेड कें केंडल इसी रेड केंडल के अंदर में ही लोग को यहां पर लगबग मेंटेंड कर रहे हैं तो ध्यान रखेए का नीचे की साइड में जो सपोर्ट है निफ्टी पे वह बहुत अच्छा सपोर्ट बन चुका है सपोर्ट आप मांचे चलिए क्लोजिंग बेसे सब्सक्राइब साथ सो पचाइब नीचे की साइड में जो एक स्ट्राइब सपोर्ट है कि हम चार वीक लगबग एक महीने से हमने इस लो को कंटिन्यू रिस्पेक्ट किया है तो यहां पर जो लो है वो है सत्राइब साथ साथ स डृट कि यहां पर की साइड में रजिस्टंस है यह हमारे लिए वोग निचे की साइड में जो है सपोर्ट है जो है वह हमारा एकट्राइब लगबग लगबग आपको 400 से 500 point का correction दिखा सकता है अगर इसने नीचे की side में break किया तब अगर उपर की side में break किया तो यहाँ पे 400-500 point आपको अप move यहाँ पे nifty देख सकते हैं nifty में आप तो नजर बना के रखे है क्योंकि nifty एक range में है इस range को जिस side में हम break करेंगे हमारे पास यहाँ से यह मानके चलि करेंगे तो दीरे-दीरे क्या कर रहा है यह लोग को continue respect कर रहा है लेकिन एक चीज और देखेंगे कई बार यह करता है क्या को लोग को बार बार आके hit कर रहा और suddenly कहीं पर break कर देगा कुछ ऐसे news इसको मिले break कर देगा तो काफी तेजी से नीचे की side में moment यहाँ पे देखने को मिल सकती है तो नजर बनाके जरूर लखिए अगर 17,750 अगर किसी के पास nifty की position होगी तो उसका strong जो SL होगा closing basis पे वो 17,750 का यहाँ पे SL यहाँ पे रहना चाहिए अब चलिए मैं फेबनाची रिट्रेस्मेंट के हिसाब से भी आपको bank nifty को जा दिखाता हूँ तो यहाँ पर देखे मैंने फेबनाची लगा लिए ये यह जो लो है इस लो को मैंने यहाँ पे लो को मैंने एट किया और यहां पर हम हाई पॉइंट को लेके जा रहा है और यहां पर देखेंगे तो बिल्कुल बिल्कुल सही जगह पे इसका सपोर्ट आ रहा है जो 50% का सपोर्ट होता है फेवनाटी रिस्टेस्मेंट का 50% का जो सपोर्ट है वो बिल्कुल इसी जगह पर आ और वो जो लेबल है वो है यहाँ पे 17,812 का तो इसलिए मैंने जो इस्टापलोस आप लोग को बताया 17,750 का यह सेफ इस्टापलोस है अगर इसके नीचे क्लोज करेगा तो निफ्टी जो है वो तेजी से नीचे की साइड में आ सकता है तो यहाँ पर दीखें जो यह रैली हम हमने श्टाट की थी 16,754 से इसी मूब में हम यहाँ पे गए 18,870 पे वापस लगबग लगबग हमने 18,870 से देखा जाए तो हम 700 के आसपास आते हैं continue 750 के आसपास तो अभी हमने यहाँ पे क्लोज दिया है लगबग 18,000 के आसपास में तो यहाँ पे नजर बना के रखेंग रेंज के जिस साइड में निफ्टी निकला वहां से आपको 400 से 500 पॉइंट की एक फास्ट मूमेंट देखने को मिलेगी और यह मिमेंट बहुत फास्ट होगी यह उपर की साइड में भी जा सकता है नीचे की साइड में भी जा सकता है तो यह आप देखो आप टेडर हो ध्य यहां पर कोई वीव समझ में नहीं आ रहा है बीच में अगर डेली चार्ट देखूंगा या इंट्रडे चार्ट देखूंगा थो छोटे चुडे मूब पकड़ में आएंगे अगर बड़ा मुव मुझे पकड़ना है तो मैं यहां पर वेट करूंगा या तो बैंक निफ् सपोर्ट लाइन आ रही है वो भी हमारी 17,750 के पास में आ रही है तो यहां पर आप नजर बनाके रखिएगा अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और सेर भी जरूर करते रहेगा तो अगर आप भी हमारा लर्निंग ग्रूप जोइन करना चाते हैं तो देखिए समझे और सीखते रही है अब यहां पर मैंने एक ट्रेंड लाइन ड्रा की है तो इस ट्रेंड लाइन को भी ध्यान से देखिएगा आज फ्राइडे है तो आज के लो को मैंने यहां पर मैच कर दिया है आज के सवरी इस वीक के लो को मैंने यहां पर देखा है तो लास्ट जो लो था वो मैंने पकड़ा क्योंकि इसी लो के आत्पा से continue हमने consolidate किया था और consolidate करने के बाद हम उपर की side में निकलेते weekly chart पे तो इस लो को हमने add किया है इस लो से हमने जो इस week का low है उसको मैंने match किया है तो अगर बैंक ने ये trend line भी break दिखें यहाँ पर एक support नहीं है आ लेटी यहाँ पर तीन support मिल रहे है बिल्कुल clear cut तीन support मिल रहे है एक तो parallel line का support जहाँ पर हमने पिछला breakout किया था यह हमने breakout किया था यही अब support का काम कर रहा है दूसरा फेवनाची retracement का support जो की 50% का support यहाँ पर मिल रहा है तीसरा यह trend line का support यहाँ पर मिल रहा है तो ध्यार नखिएगा इस तीनों ही condition में support बहुत अच्छी जगह पर यहाँ पर निफ्टी में बना हुआ है अब यहाँ पर की side में एक trend line अगर हम add करेंगे तो यहाँ पर लक्ताれ, जो कि बहुत अच्छा उनिफ्टी में देखने को मिलेगी और breakdown होता है तो भी आपको बहुत अच्छी चाल निफ्टी मेंер देखने को रहे के आएगी 16,700 के आसपास का ये move बिल्कुल open हो जाएगा पहला जो support आपको मिलेगा वो यहाँ पे मिलेगा 16,400, 400, 500 के बीच में और दूसरा जो support मिलेगा वो मिलेगा यहाँ पे 16,700 के आसपास तो ये बहुत बड़ा move open हो जाएगा दाउन साइड के लिए अगर हम इस triangle pattern को नीचे की side में break करते हैं तो अब देखना है कि next week में कि side में break करता है hope ये है कि ये continue बार बार यहाँ पर support ले रहा है ध्यान रखिएगा ये जो support ले रहा है ये support नहीं ले रहा है ये SL है ये पिछले चार वीक का जो लोग थोड़ा सा long term में hold करते हैं इंडेक्स को उनके चार वीक का की निफ्टी दो दिन या एक दिन में ही दिखा देका तो यहाँ पर यहीं नजर बना कर आप ज़रू रखेगा उसी तरह से उपर की side में भी देखिएगा तो यहां पर तीन ऊ-ँडित करना ही स्टार्ट करता है थर..? यहां पर भी ऐसे लगे हुए है या फिर कॉल राइटर जो होंगे पुट राइटर होंगे वो लोग पोजिशन बनाके रखे हुए है इस बीच में कि जैसे इस बीच में बीच में अगर निफ्टी क्लोज करता है तो यह सारा पैसा जीरो प्रीमियम जीरो हो जाएगा और सार मैं बैंक निफ्टी के important label पोश्ट करते रहता हूँ जिसको आप देखिए तमाजी और सीखते रहिए अगर आपको daily वीडियो निफ्टी वाली चाहिए तो वीडियो के निजे कमेंड कीजिए तो मैं कल बैंक निफ्टी की एक डेली वीडियो भी आप लोग के लिए बना दूँगा दोस्तों वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक और से जरूर कीजेगा मिलते हैं नेक्ट वीडियो में चैहें